हाल दोस्तों मैं एजे आज हम बात करेंगे चंद्रगर्ण के बारे में चंद्रगर्ण यानि चंद्रमा पर ग्रहन लगने वाला है दोस्तों चंद्रगर्ण जब भी होता है तब हमेशा पूरणीमा होती है यानि जब हमें चंद्रमा पूरा गोल दिखाई देता है पुर्थवी से चंद्रगरण तब होता है जब सूरिय, पुर्थवी और चंद्रमा अपने अक्ष पर एकी लाइन में आते हैं जैसे कि यह है सूरिय, यह है पुर्थवी और यह है चंद्रमा यहां तीनों एकी लाइन में है जब यह एक लाइन में होते है तबी चंदरग्रण होता है पर चंदरग्रण होता है तो सूरिय, पृत्वी और चंदरमा एक लाइन में आते है जब चंदरग्रण होता है तो सूर्य का प्रकश पूर्त्वी पर डारेक पढ़ता है और तबी पूर्त्वी की चाया चंद्रमा पर पढ़ती है यानि चंद्रग्राण के वक्त चंद्रमा पर जो काला काला दिखता है वह दरसल हमारे पूर्त्वी की चाया होती है दोस्तो पर जब पूरा चंद्रगन होता है तब चंद्रमा कुछ समय के लाल दिखाई देता है यह इसले कि सुरे का जो प्रकाशे पुर्त्वी के वायू मंडल यानि एट्मोस्पेल से टाकरा कर जाता है और जब वायू मंडल में टाकराता है तो वो सात रंग में परिवरतन होता है और सबसे ज़्यादा लाल रंग की मातरा चंद्रमा पर पड़ती है दोस्तो आपने कभी न कभी सोचा होगा कि आमावस और पूरणी मातों हर मैने आते है तो सोर्य गरण और चंद्रगरण हर मैने क्यों नहीं आते इसका करण यह है कि पूरत्वी के आक्ष पर चंद्रमा के आक्ष का जुका होना और यह जुकाव करीब 5.15 डिगरी है इसलिए हर बार चंद्रमा पूरत्वी की चाया में प्रविश नहीं करता इसी कारण से हर मैंने सुर्यगरण और चंद्रगरण नहीं होते चंद्रगरण पूरी पूर्थी पर यानि जहाँ पर अंदेरा होता है वहाँ पर एकी समय पर चंद्रगरण होता है पर सुर्य गरन थोड़े थोड़े समय बात थोड़े थोड़े देशों में होता है